हेलो फ्रेंड्स, मैं Sharda Thanvi आज अपनी यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ कक्षा इलेवेंथ की हिंदी कंपलसरी की पुस्तक आरोह में कबीर, जिनके हमारे पास में दो पद संकलित हैं। हमारे पास में पाठ्य पुस्तक में दो पद संकलित हैं। मैं इन पदों की व्याख्या के साथ साथ में आपको अपने इस video में कबीर के क्वेश्चन आंसर भी करवाऊंगी। तो अगर फ्रेंड्स आपको मेरा video पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले video आपको समय समय पर मिल सके। हम प्रारंभ करते हैं बच्चों कबीर का जीवन परिचय। इनका जन्म हुआ सन तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वाराणसी के पास लहरतारा, उत्तर प्रदेश में। प्रमुख रचनाएं जो है इनकी बीजक, जिनमें साखी, सबद एवं रमैनी संकलित हैं। मृत्यु इनकी बताई जाती है पंद्रह सौ अठारह में बस्ती के निकट मगहर में। कबीर भक्ति काल की निर्गुण धारा ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि थे। भक्ति काल को दो धाराओं में बांटा गया, निर्गुण और सगुण धारा में, जिसमें ये ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि थे। वे अपनी बात को साफ एवं दो टूक शब्दों में प्रभावी ढंग से कह देने के हिमायती थे। हिमायती मतलब पक्षधर। बन पड़े तो सीधे सीधे, नहीं तो दरेरा देकर। इसलिए कबीर को हजारी प्रसाद द्विवेदी ने वाणी का डिक्टेटर भी कहा है। कबीर के जीवन के बारे में अनेक किंवदंतियां प्रचलित हैं। उन्होंने अपनी विभिन्न कविताओं में खुद को काशी का जुलाहा कहा। कबीर के विधिवत साक्षर होने का कोई प्रमाण नहीं मिलता। मसी कागद छुओ नहीं, कलम गही नहीं हाथ, जैसी कबीर की पंक्तियां भी इसका प्रमाण देती हैं। उन्होंने देशाटन और सत्संग से ज्ञान प्राप्त किया। किताबी ज्ञान के स्थान पर आंखों देखे सत्य और अनुभव को प्रमुखता दी। उनकी रचनाओं में नाथों, सिद्धों और सूफी संतों की बातों का प्रभाव मिलता है। वे कर्मकांड और वेद विचार के विरोधी थे तथा जाति भेद, वर्ण भेद और संप्रदाय भेद के स्थान पर प्रेम, सद्भाव और समानता का समर्थन करते थे। तो बच्चों, अभी हमने पढ़ा है कबीर के जीवन के परिचय के बारे में। अब हम मैं आपको बताऊंगी इनके दोनों पदों की व्याख्या। तो चलिए बच्चों, हम प्रारंभ करते हैं कबीर के प्रथम पद की व्याख्या। हम तो एक एक करी जाना, एक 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 मतलब होता है परमात्मा। तो पहली पंक्ति की व्याख्या मैं प्रारंभ कर रही हूँ। देखिए, हम तो एक एक करी जाना, कबीरदास जी कहते हैं हम तो बहुत अच्छी तरह से जान गए हैं कि परमात्मा केवल मात्र एक ही है, एक ही ईश्वर इस पूरे संसार में व्याप्त है। दो ही कहे तिन्ही को दो जग जिन नाहिन पहचाना। जो परमात्मा रूपी आत्मा परमात्मा में भेद करते हैं, जीव ब्रह्म में भेद करते हैं, उन्होंने तो वास्तव में ईश्वर को पहचाना ही नहीं है। जिन नाहिन पहचाना, उन्होंने तो वास्तव में ईश्वर को पहचाना ही नहीं है। दो जग मतलब होता है बच्चों नरक। तो जिन लोगों ने जो लोग वास्तव में आत्मा परमात्मा में भेद करते हैं, जीव ब्रह्म में भेद करते हैं, उन्होंने वास्तव में परमात्मा को पहचाना नहीं है, ईश्वर को पहचाना नहीं है, और वे लोग ही स्वर्ग और नरक में भेद करना भी जानते हैं। अगली पंक्ति देखिए, एके पवन एक ही पानी, एके ज्योति समाना। कबीरदास जी कहते हैं मैं तो कहता हूँ पूरी सृष्टि में वायु एक ही है, पवन मतलब वायु, एक ही पानी, जल एक है, एक ही ज्योति समाना, और संपूर्ण विश्व में एक ही ज्योति व्याप्त है। समाना मतलब व्याप्त, संपूर्ण विश्व में एक ही ज्योति व्याप्त है। अगली पंक्ति देखिए, एक एक खाक गड़े सब भांडे, एक एक कोरा साना। सभी लोग एक ही मिट्टी के सभी घड़े बने हुए हैं और उन्हें एक ही कुम्हार ने बनाया है। एक एक खाक, खाक मतलब राख, गड़े मतलब बनाए गए हैं, सब भांडे बर्तन एक ही राख से सब भांडे बनाए गए हैं, यानी कि सब बर्तन बनाए गए हैं। एक एक कोरा साना, कोरा मतलब कुंभकार, और एक ही कुंभकार ने उन सबको निर्मित किया है, यानी कि बनाया है। कबीरदास जी का यहाँ पर एक इस पंक्ति का एक अर्थ ये निकलता है कि जो भी संसार में जो भी व्यक्ति है, जो भी मानव है, उनको परमात्मा ने एक ही मिट्टी से बनाया है। सभी मानव एक ही हैं। जैसे बाड़ी काष्ठ ही काटे, अग्नि ना काटे कोई। अगला देखिए, अगली पंक्ति में देखिए, इस कहते हैं कबीरदास जी कहते हैं बड़े वन के काठ को काटता है, अग्नि को वह नहीं काट सकता। जैसे बाड़ी काष्ठी काटे, अग्नि ना काटे कोई। जैसे बड़े वन के काष्ठ को काटता है, अग्नि को वह नहीं काट सकता है। तो इसमें क्या कहा है कबीर ने कि काठ के संसर्ग से अग्नि की साकार प्रतीति होती है। इस पंक्ति में उदाहरण अलंकार है बच्चों। जैसे बाड़ी काष्ठी काटे, अग्नि ना काटे कोई, इस पंक्ति का अर्थ है जिस प्रकार से बड़ई काष्ठ ही काटता है, अग्नि को नहीं काट सकता है। सब घटी अंतर तू ही व्यापक धरे स्वरूपे सोए। इसलिए प्रत्येक मानव के अंदर, प्रत्येक व्यक्ति के अंदर, सृष्टि की हर रचना के अंदर एक ही परमात्मा व्याप्त है, चाहे उसने किसी भी कोई भी स्वरूप धारण कर रखा हो। माया देखी के जगत लुभाना, काहे रे नर गरबाना। अगली पंक्ति है माया देखी के जगत लुभाना। इस संसार में माया से विषय जगत को देख करके, माया को देख करके जीव माया से मोहित हो जाता है और वो गर्व करने लग जाता है। इस नश्वर ऐश्वर्य पर वह गर्व करने लग जाता है। तो कबीरदास जी मनुष्य को उपदेश देते हुए कहते हैं, ये कहते हैं कि हे नर, इस नश्वर ऐश्वर्य पर क्यों गर्व कर रहा है। निर्भय भया कुछ नहीं व्यापे, कहे कबीर दीवाना। अब अंतिम पंक्ति में कबीरदास जी कहते हैं कि मैं तो निर्भय होकर के प्रेम में मस्त होकर के, कबीर कहता है कि मैं तो भगवान के प्रेम में मस्त हो गया हूँ। कबीर दीवाना मतलब मैं तो भगवान के प्रेम में मस्त हो गया हूँ और माया से निर्भय रहने वाले जीव को किसी प्रकार का मोह व्याप्त नहीं होता है। मुझे इस संसार से किसी भी चीज से मोह नहीं है, मैं निर्भय होकर के प्रभु भक्ति में दीवाना हो गया हूँ और मुझे इस संसार से किसी प्रकार का कोई मोह नहीं है। तो इस प्रकार से बच्चों मैंने आपको प्रथम पद की व्याख्या करवाई है। अब एक बार और मैं बताती हूँ इस बात में कि यहाँ पर देखिए यमक अलंकार है एक एक में, एक एक ये जो यहाँ पर है पहली पंक्ति में एक एक, इसमें यमक अलंकार है। रूपातिशयोक्ति अलंकार है, इसमें देखिए ये वाली पंक्ति है, एक एक खाक गड़े सब भांडे एक एक ओरा साना, इसमें रूपातिशयोक्ति अलंकार है। जैसे बाड़ी काष्ठी काटे अग्नि न काटे कोई, इसमें उदाहरण उदाहरण अलंकार है। और बहुत सी जगह पे जहां पर एक ही वर्ण की दो से तीन बार आवृत्ति हो रही है वहां पर अनुप्रास अलंकार है। तो इस प्रकार से इस पद में रूपातिशयोक्ति अलंकार, उदाहरण अलंकार, यमक अलंकार और अनुप्रास अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। तो ये हुई हमारे प्रथम पद की व्याख्या। चलिए बच्चों हम प्रारंभ करते हैं दूसरे पद की व्याख्या। पहली पंक्ति देखिए दूसरे पद की, संतो देखत जगत जग बौराना। कबीरदास जी कहते हैं देखो तो हे साधकों, संतो मतलब साधकों, हे साधकों देखो तो यह सारा जग पागल हो गया है। बौराना मतलब पागल, पागल हो जाना। तो कबीरदास जी कहते हैं देखो हे साधकों देखो यह सारा जग पागल हो गया है। साच कहो तो मारन धावे झूठ झूठे जग पतियाना। साच कहो मतलब सच बात कहें तो मारन धावे, मारन मारन धावे मतलब मारने के लिए दौड़ते हैं, धावे मतलब दौड़ते हैं। झूठे जग पतियाना, पतियाना मतलब विश्वास करते हैं, और झूठी बातों पर ये जग विश्वास करता है, ये संसार विश्वास करता है। नेमी देखा धर्मी देखा प्रात करे स्नाना। कबीर दास जी कहते हैं मैंने तो मुझे नियम धर्म दिनचर्या आदि का कठोरता से पालन करने वाले संसार में बहुत से संत मिले। नेमी मतलब नियम का पालन करने वाले, धर्मी मतलब धर्म का पालन करने वाले, प्रात करे स्नाना, स्नाना मतलब स्नान करने वाले। मैंने ऐसे बहुत से लोगों को देखा है जो अपने नियम प्रतिदिन के नियमों का पालन करते हैं, धर्म का पालन करते हैं और प्रातःकाल स्नान का भी पालन करते हैं। ऐसे बहुत से संत मुझे मिले हैं। आत्म मारी पखा नहीं पूजे उनमें कुछ नहीं ज्ञाना। लेकिन वे स्वयं अपने आप को शुद्ध करने के लिए रोजाना स्नान भी करते हैं। उनका वो अपने उन्होंने अपने भीतर आत्म मारी, स्वयं के भीतर, आत्म मतलब स्वयं के भीतर के परमात्मा को छोड़ करके पखा नहीं पूजे। पखा नहीं पूजे मतलब पत्थर को वो पूजते हैं। अपने भीतर के परमात्मा को छोड़ करके वे पत्थर को पूजते हैं, उनमें कुछ नहीं ज्ञाना। वास्तव में उन साधकों को, उन संतों को कोई ज्ञान नहीं है। बहुतक देखा पीर औलिया पढ़े किताब कुराना। मैंने बहुत से ऐसे पीर औलिया मतलब धर्म गुरु और औलिया यानी कि धर्म गुरुओं को देखा है और संतों को देखा है। पीर औलिया मतलब संतों को, धर्म गुरुओं को देखा है, जो जिन्होंने बहुत से कुरान भी पढ़ रखे हैं, बहुत सी किताबें भी पढ़ रखी हैं। के मुरीद तदबीर बतावें उनमें उहे जो ज्ञाना। और मुरीद मतलब शिष्य, तदबीर मतलब उपाय। वो कबीर जी कहते हैं कि वो अपने शिष्यों को धार्मिक ग्रंथ कुरान आदि पढ़ाते भी हैं, समझाते भी हैं। तदबीर मतलब उपाय भी बताते हैं, समझाते भी हैं और स्वयं भी पढ़ते हैं, लेकिन वास्तव में उनको, पाखंडियों को ईश्वर का तो कुछ ज्ञान ही नहीं है। उनमें वह जो ज्ञान, वे जो जानते हैं केवल वही बताते हैं, उन पाखंडियों को किसी प्रकार का कोई भी ज्ञान नहीं है। आसन मारी डिम्ब धरी बैठे, वे आसन मार करके डिम्ब, डिम्ब धरी मतलब होता है, यहाँ पर डिम्ब धरी का मतलब है कि घमंड करके, घमंड करके वे बैठते भी हैं। किनके पास में मन में बहुत गुमाना, गुमाना मतलब अभिमान करके वह आसन मार करके घमंड करके बैठते हैं कि उनके अंदर बहुत सा ज्ञान समाया हुआ है। पीपर पाथर पूजन लागे तीर्थ गर्व बुलाना। और वो पीपल को पूजते हैं, पत्थर को पूजते हैं और तीर्थ भी करने जाते हैं ताकि वे अपने गर्व को, घमंड को भुला सकें, लेकिन वो ऐसा करके भी अपने घमंड को भुला नहीं पाते हैं। टोपी पहरे माला पहरे छाप तिलक अनुमाना। और वो अपने दिखावे के लिए क्या पहनते हैं, उनके गले में माला पहनते हैं, टोपी पहनते हैं, तिलक छापे आदि को भी देख लगाते हैं और अपने आप को बहुत बड़ा संत दिखाने का ढोंग करते हैं, पाखंड करते हैं। अगली पंक्ति देखिए। साखी शब्द ही गावत भूले आत्म खबरी न जाना। वे लोगों को ईश्वर का ज्ञान देने के लिए साखी और शब्द गाते फिरते हैं। साखी शब्द ही गावत भूले, वे लोगों को ज्ञान देने के लिए साखी और शब्दों को गाते फिरते हैं। आत्म खबरी न जाना, लेकिन उन्हें खुद को ईश्वर का ज्ञान नहीं। आत्म खबरी न जाना, लेकिन उनको स्वयं को परमात्मा का ज्ञान नहीं है। हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, तुर्क कहे रहीमाना। हिंदू कहते हैं हमें तो राम प्यारा है, और तुर्क कहते हैं यानी कि मुस्लिम कहते हैं हमें तो रहमान प्रिय लगता है, यानी कि प्यारा लगता है।
आपस में दो लड़े लरी मुए मर्म न काहू जाना। और वे दोनों हिंदू मुस्लिम के राम रहमान राम रहमान के नाम पर दोनों जने लड़ते रहते हैं, यानी कि हिंदू मुस्लिम आपस में लड़ते रहते हैं। मर्म न काहू जाना, लेकिन इन्होंने दोनों ने धर्म के मर्म को नहीं समझा है। घर घर मंत्र देत फिरत है महिमा के अभिमाना। ऐसे पाखंडी लोग घर घर जाकर के लोगों को गुरु का मंत्र देते फिरते रहते हैं, केवल अपनी महिमा के बढ़ाने को, महिमा के अभिमाना, केवल ऐसा करते हैं वो किस लिए? ताकि उनकी महिमा बढ़े, उनका नाम हो, तो वो इसलिए ये कार्य करते रहते हैं कि घर घर जाकर के गुरु मंत्र देते रहते हैं। गुरु के सहित सिख सब बूढ़े। कबीरदास जी कहते हैं ऐसे गुरु के साथ उनके शिष्य भी डूब जाते हैं। बूढ़े मतलब डूब जाते हैं। गुरु के सहित सिख सब बूढ़े, शिष्य मतलब शिष्य, गुरु के साथ में ऐसे गुरु ऐसे शिष्यों के साथ में स्वयं भी डूब जाता है। अंतकाल पछताना, और वे अपने जीवन के अंतकाल में उनके हाथ में केवल पछतावा ही मिलता है, पछतावा ही लगता है। कहे कबीर सुनो हो संतो ई सब भ्रम भुलाना। कबीरदास जी कहते हैं हे संतो सुनो, ये सब पाखंडी भ्रम में भूले हुए हैं। हे संतो सुनो, ये सब पाखंडी भ्रम में भूले हुए हैं। ये सब भ्रम भुलाना, ये सब पाखंड है, ये सब भ्रम है, इसको भुला दो। केतिक कहो कहा नहीं माने, सहजे सहज समाना। कबीरदास जी अंत में कहते हैं मैंने कितना कह कह करके समझाया, केतिक कितना कह कह करके समझाया, कहो कहा नहीं माने, मैंने कितनी बार इनको कहा है लेकिन ये लोग नहीं मानते हैं और ये अपने आगे किसी की भी मानते भी नहीं है। जबकि सत्य यही है, सहजे सहज समाना, कि केवल प्रेमा भक्ति की सहज साधना से ईश्वर मिल जाता है। ईश्वर को पाने के लिए पाखंड की आवश्यकता ही नहीं है, ना किसी माला की, ना किसी टोपी की, ना किसी तीर्थ की, कोई किसी की आवश्यकता नहीं है। केवल ईश्वर को प्रेम से याद कर लिया जाए तभी हमें ईश्वर की प्राप्ति हो सकती है। तो इस प्रकार ये दूसरे पद की व्याख्या हुई बच्चों। इसके अंदर आपके जो इस पद में है लरी लरी में और घर घर में, यहाँ पर पीपर पाथर पूजन में, यहाँ इनमें पीपर पाथर पूजन, यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। लरी लरी घर घर, इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। तो ये इस पद में एक तो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग हुआ है, एक अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है, सदुकड़ी भाषा का प्रयोग किया है कबीर ने। तो ये हमारे हुई दूसरे पद की व्याख्या। अब हम करते हैं इस पाठ के क्वेश्चन आंसर।
चलिए बच्चों, हम प्रारंभ करते हैं क्वेश्चन आंसर कबीर के। पहला क्वेश्चन देखिए, कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, इसके समर्थन में उन्होंने क्या तर्क दिए हैं? इसका उत्तर, कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, इसके समर्थन में उन्होंने कई तर्क दिए हैं। जैसे सब जगह एक ही वायु और एक ही जल का अस्तित्व कायम है, संपूर्ण संसार एक ही ज्योति से आभावान है, वह परमात्मा सर्वत्र उसी तरह व्याप्त है जिस तरह लकड़ी में आग विद्यमान रहती है। दूसरा क्वेश्चन, मानव शरीर का निर्माण किन पांच तत्वों से हुआ है? इसका उत्तर, मानव शरीर का निर्माण पृथ्वी, तेज, वायु, जल और आकाश, इन पांच तत्वों से मिलकर हुआ है। तीसरा क्वेश्चन, जैसे बाड़ी काष्ठ ही काटे अग्नि न काटे कोय, सब घटी अंतरी तू ही व्यापक धरे स्वरूपे सोए। इसके आधार पर बताइए कि कबीर की दृष्टि में ईश्वर का क्या स्वरूप है? इसका उत्तर है, कबीर की दृष्टि में ईश्वर अखंड है, सर्वव्यापी है, वह सारे संसार में निवास करता है। जैसे बढ़ई लकड़ी को चीर फाड़ कर अलग कर देता है लेकिन उसमें निहित अग्नि को नष्ट नहीं कर पाता, उसी प्रकार मनुष्य का शरीर भी नाशवान है, लेकिन उसके अंदर आत्मा रूप में निवास करने वाला परमात्मा अजर और अमर है। चौथा क्वेश्चन देखिए, कबीर ने अपने को दीवाना क्यों कहा है? इसका उत्तर, कबीर ने अपने आप को दीवाना इसलिए कहा है क्योंकि वे परमात्मा के प्रति पूरी तरह समर्पित हो गए हैं। उन्होंने समर्पण के आधार पर ही परमात्मा का साक्षात्कार कर लिया है, अर्थात उन्होंने अपने आप को सहज भक्ति में पूरी तरह से डुबा लिया है। जब कोई किसी के प्रेम में पूरी तरह डूब जाता है और उसे संसार के राग द्वेष से, लाभ हानि आदि से कोई मतलब नहीं रहता है, तब उसे दीवाना कहा जाता है। इसीलिए कबीर ने अपने आप को दीवाना कहा है। पांचवा क्वेश्चन, कबीर ने ऐसा क्यों कहा है कि संसार बौरा गया है? कबीर ने ऐसा इसलिए कहा है कि यह संसार बौरा गया है क्योंकि वह सत्य को स्वीकार नहीं करता और ढोंगों पर विश्वास करता है। वह ज्ञान चेतना से सर्वत्र व्याप्त परमात्मा का साक्षात्कार करना नहीं चाहता है और रोजाना स्नान, ध्यान, पूजा, व्रत आदि को अपनाता है। इसी तरह तीर्थ यात्रा, माला छापा, तिलक आदि सभी आडंबरों पर पूरी आस्था विश्वास रखता है। इस तरह का गलत आचरण करने से कबीर ने संसार को बौरा गया बताया है। छठा क्वेश्चन, कबीर के नियम और धर्म का पालन करने वाले कबीर ने नियम और धर्म का पालन करने वाले लोगों की किन कमियों की ओर संकेत किया है? इसका उत्तर देखिए, कबीर ने नियम और धर्म का पालन करने वाले लोगों की कमियों की ओर संकेत करते हुए बताया है कि वे सुबह शरीर को स्वच्छ करने की दृष्टि से स्नान करके आसन लगाकर पूजा पाठ करने बैठ जाते हैं। आत्मज्ञान के अभाव में पत्थर पूजने लगते हैं और उन्हें इस बात का पता भी नहीं होता कि इन पत्थरों में ईश्वर विराजमान है या नहीं। वे परमात्मा से सच्चे ज्ञान के अभाव से कोसों दूर रहते हैं। सातवां क्वेश्चन, अज्ञानी गुरुओं की शरण में जाने पर शिष्यों की क्या गति होती है? इसका उत्तर, अज्ञानी गुरुओं की शरण में जाने पर गुरु के साथ साथ शिष्य भी डूब जाते हैं और उन दोनों को अंत में पछताना ही पड़ता है।
आठवां क्वेश्चन, बाह्य आडंबरों की अपेक्षा स्वयं आत्म को पहचानने की बात किन पंक्तियों में कही है, उन्हें अपने शब्दों में लिखिए। इसका उत्तर देखिए, बाह्य आडंबरों की अपेक्षा स्वयं आत्म को पहचानने की बात निम्नलिखित पंक्तियों में कही है। आत्म मारी पखा नहीं पूजे, उनमें कुछ नहीं ज्ञाना, साखी शब्द ही गावत भूले, आत्म खबरी ना जाना। अर्थात आत्मज्ञान से शून्य लोग पत्थरों को पूजने लगते हैं, उन्हें इस बात का भी ज्ञान नहीं होता कि परमात्मा का अस्तित्व इस मूर्तियों के अंदर है या नहीं है। जबकि कबीर के अनुसार ईश्वर तो कण कण में व्याप्त है। इसके साथ लोग यह भी नहीं जानते कि ये वे स्वयं ईश्वर का रूप हैं। वे साखी शब्द आदि गा गा कर रिझाने का प्रयत्न करते रहते हैं। ये सब वे आत्मज्ञान के अभाव में ही करते फिरते रहते हैं। तो इस प्रकार से बच्चों हमारा ये पार्ट कंप्लीट हुआ। अगर आपको मेरा video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले video आपको समय समय पर मिल सकें। आज के लिए धन्यवाद, अगले video में जल्दी मिलेंगे।